मैं doctor Anil Sharma Apollo Medics hospital Lucknow में एसोसिएट कंसल्टेंट पीडियाट्रिक ऑन्कोलॉजी एवं हेमाटोलॉजी में कार्यरत हूँ। मैंने अपनी bone marrow transplant in paediatrics and adult में जो ट्रेनिंग की है वो King George Medical College Lucknow, Sanjay Gandhi Medical College Lucknow and Medanta Gurgaon से की है। अभी मैं पिछले 6 साल से इसी क्षेत्र में कार्यरत हूँ। अभी तक मेरा लगभग 100 से ज़्यादा bone marrow transplant का एक्सपीरियंस रहा है। आजकल हम डे बाय डे ये देख रहे हैं कि बच्चों या बड़ों दोनों में ही ब्लड से संबंधित बीमारियों के होने की संभावना बढ़ती जा रही है। या हम ऐसा कहें, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आ रही है तो हम टाइमली इन बीमारियों को डिटेक्ट कर पाते हैं। जैसे ब्लड कैंसर हुआ, थैलेसीमिया हुआ, कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर हुए एवं बच्चों में इम्यूनोलॉजिकल डिसऑर्डर जैसे severe combined immunodeficiency disorder, metabolic disorder इत्यादि। इन सब बीमारियों में कुछ बीमारियां तो जेनेटिक हैं, परंतु ऐसा ज़रूरी नहीं कि सभी बीमारियां जेनेटिक हों। इनमें से कुछ रैंडम म्यूटेशन के थ्रू भी ये सब बीमारियां हो सकती हैं और इनमें से अधिकतर बीमारियों का इलाज एक समय बाद केवल और केवल bone marrow transplantation होता है। ब्लड एंड ब्लड से संबंधित बीमारियां, ऐसा नहीं कि सभी बीमारियां कैंसर हैं, तो कुछ बीमारियां ऐसी भी होती हैं जो कैंसर नहीं भी होती, जैसे थैलेसीमिया हुआ, सिकल सेल एनीमिया हुआ, एप्लास्टिक एनीमिया हुआ, इम्यूनोडेफिशिएंसी डिसऑर्डर हुई है। और कुछ बीमारियां जैसे कैंसर होती हैं जिसमें bone marrow transplant की आवश्यकता होती है, जैसे relapse refractory leukaemias, lymphomas, solid tumour जैसे न्यूरोब्लास्टोमा, लिम्फोमास इत्यादि। Bone marrow transplantation या BMT ये एक ऐसी तकनीकी है जिसमें हम कोई ऑपरेशन नहीं करते, बल्कि आजकल इसका दूसरा नाम है स्टेम सेल थेरेपी या सेलुलर थेरेपी। इसमें होता क्या है कि कुछ बीमारियों में हम स्वयं का स्टेम सेल यूज करते हैं, मोस्ट लाइकली सॉलिड ट्यूमर जैसे लिम्फोमास एंड न्यूरोब्लास्टोमा, और बड़े लोगों में एक बीमारी होती है मल्टीपल माइलोमा। परंतु कुछ बीमारियां हुई जिसमें बोन मैरो की ही दिक्कत है, जैसे थैलेसीमिया हुआ, सिकल सेल एनीमिया हुआ या इम्यून रिलेटेड डिसऑर्डर हुए। इसमें हम स्वयं का बोन मैरो यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी हमारा खुद का जो स्टेम सेल है वो अफेक्टेड है। ऐसी कंडीशन में हम किसी दूसरे व्यक्ति जिसका हमारे से जो पेशेंट है उससे मैच मिलता है तो उसका बोन मैरो यूज करते हैं। ऑटोलोगस बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन में हम लोग स्वयं का बोन मैरो जो पेशेंट है, जो किसी रोग से ग्रसित है, जिसके लिए आवश्यक है, उसी का बोन मैरो और स्टेम सेल यूज करते हैं। परंतु एलोजेनिक स्टेम सेल थेरेपी में हम लोग किसी अन्य व्यक्ति का जो बीमारी से रोग मुक्त है उसका यूज करते हैं। जनरली हमें ऑटोलोगस में डोनर की दिक्कत नहीं आती क्योंकि हम लोग खुद ही डोनर रहते हैं जो पेशेंट है, परंतु एलोजेनिक बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन में डोनर की अक्सर दिक्कत आती है। अधिकतर बोन मैरो के जो डिसऑर्डर हैं उनमें एलोजेनिक स्टेम सेल थेरेपी की आवश्यकता होती है, परंतु हमारे देश में दुर्भाग्यवश ब्लड बैंक की तरह बोन मैरो रजिस्ट्री की संख्या बहुत कम है और केवल और केवल जो रजिस्ट्री जो डोनर करवाते हैं केवल 6 लाख डोनर हैं, उसमें से 60 to 70% जब उस स्टेम सेल की ज़रूरत पड़ती है तो किसी कारणवश पर्सनल रीजन से या डिस्टेंस की वजह से वो बैकआउट हो जाते हैं। जब हम मैचिंग की बात करते हैं तो हमारे देश में जो फैमिली डोनर होते हैं उसमें से 70% से ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि उनके मैच मिलने की संभावना नहीं रहती है। इस कंडीशन में हम लोग बोन मैरो रजिस्ट्री के पास जाते हैं, पर उस कंडीशन में मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, डोनर्स अवेलेबिलिटी कम रहती है और मैच मिलने की संभावना भी कम रहती है। इसके बाद अगर हम आउट ऑफ इंडिया की बात करते हैं, अगर हम वहाँ से भी मैच कराने के लिए कोशिश करते हैं तो चूंकि हमारा भारतीय डीएनए बाहर के डीएनए से अलग है तो उस कंडीशन में मिलने की संभावना कम रहेगी HLA match. दूसरा, अगर मैच मिल भी जाता है तो उसके बाद बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन का जो कॉस्ट है नॉर्मल कॉस्ट से 3 से 4 गुना बढ़ जाएगा। मैंने बताया इंडिया में पब्लिक कॉर्ड बैंकिंग सिस्टम नहीं है, परंतु अब इस समस्या का इलाज क्या है? जब भी पेरेंट्स लोग पूछते हैं कि हमारे होने वाले बच्चे में हमें स्टेम सेल प्रिजर्व कराना है, तो दो उनके पास ऑप्शन रहते हैं, प्राइवेट बैंकिंग सिस्टम और कम्युनिटी बैंकिंग सिस्टम। मेरे जैसे विशेषज्ञ जनरली कम्युनिटी बैंकिंग सिस्टम को प्रमोट करते हैं। इसके अलावा ICMR भी कम्युनिटी बैंकिंग सिस्टम को प्रमोट करता है, क्योंकि जनरली ब्लड की बीमारियों में होता क्या है कि पेशेंट अपना स्वयं का स्टेम सेल यूज नहीं कर सकता है, इसलिए ऐसी कंडीशन में उसको कम्युनिटी सिस्टम से बहुत फ़ायदा मिलता है। क्योंकि हज़ारों की तादाद में कम्युनिटी बैंकिंग सिस्टम में सैंपल अवेलेबल होता है, तो जब भी हम मैच कराते हैं तो सैंपल की अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है। दूसरा, अगर किसी फैमिली मेम्बर को भी आवश्यक होता है किसी ब्लड की बीमारी के लिए, तो कम्युनिटी बैंकिंग कंसेप्ट में ये पेशेंट के फैमिली मेम्बर को भी सैंपल प्रोवाइड कराते हैं। इसके साथ साथ एक फाइनेंशियल असिस्टेंस में भी हेल्प मिलती है हमें। लास्टली मेरा सुझाव आप लोगों को है कि अगर आप बच्चा एक्सपेक्ट कर रहे हैं और आप ये प्लान कर रहे हैं कि हम बच्चे का स्टेम सेल प्रिजर्व कराएं, तो आपको कम्युनिटी बैंकिंग सिस्टम ही एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपके होने वाले बच्चे के साथ साथ एक कंप्लीट फैमिली का भी एक प्रोटेक्शन मिलता है। नमस्ते।